नमस्कार, आप देख रहे हैं Represent India News और मैं हूं मनीषा श्रीवास आपके साथ। 15 से 16 फरवरी 2024 को रेलवे के कैजुअल लेबर्स को पुनः नियमित किया जाए, यह मांग को लेकर भाजपा के कामठी शहर उपाध्यक्ष जितेंद्र खोबरागड़े के नेतृत्व में कामठी के जय स्तंभ चौक पर आंदोलन किया गया। इस आंदोलन में पहुंचकर हमारे Represent India News ने जितेंद्र खोबरागड़े कामठी शहर उपाध्यक्ष से उनकी मांगों पर विस्तार से बात की। आइए देखते हैं हमारे Represent India News की यह खास रिपोर्ट।
साहब को बर्खास्त करो, बर्खास्त करो, बर्खास्त करो। बावनकुले साहब ने आश्वासन दिए, आज करो, आज करो, करो। बावनकुले साहब ने आश्वासन दिया था, वो पूरा करो, आज करो, अभी करो। बावनकुले साहब ने जो आश्वासन दिया था वो पूरा करो।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Represent India News और मैं हूं मनीषा श्रीवास आपके साथ। आज कामठी में जय स्तंभ चौक पर कामठी शहर भाजपा के जो उपाध्यक्ष है वह आंदोलन कर रहे हैं अपने कुछ साथियों के साथ मिलकर। आइए जानते हैं उनसे कि क्या कुछ उनकी मांगे हैं, कितने साल से वह उनकी मांगों को लेकर लड़ रहे हैं और आज फिर से उन्हें एक बार क्यों फिर से आंदोलन करने की ज़रूरत पड़ी है। खोबरागड़े सर, आप कामठी शहर के Bjp के उपाध्यक्ष हैं, तो आप क्या बताना चाहेंगे, आप आंदोलन कर रहे हैं, क्या मांगे हैं आप?
जी, 2 से 2.5 साल पहले Bjp में प्रवेश करने के लिए गया था। बावनकुले साहब ने मुझे ये बोला गया है, जो कैजुअल लेबर है इन्हें री एंगेज करने के लिए, इन्हें नियमित करने के लिए रेल मंत्री राव साहब दानवे इनसे मीटिंग लेकर जितने भी कैजुअल लेबर है इन्हें पुनर्नियमित किया जाएगा, मीटिंग लिया जाएगा। इसलिए मैं प्रभावित होके बावनकुले साहब के बातों से मैं प्रवेश लिया और Bjp में गया।
तो अभी आपकी कितने साल से आप ये मांग कर रहे हैं कि जो भी आपकी मांगे हैं वो कितने साल से चल रही है?
मैडम, 21 साल से ये चालू है। हम लोग विविध तरीके का धरना आंदोलन करते हैं। एक बार हम लोग संविधान चौक में भी बैठे हैं, अनुसूचित जाति आयोग नई दिल्ली, यहाँ पर भी हमारी सुनवाई हुई है, हेयरिंग हुई है, परंतु अभी तक के कोई हल नहीं निकला है मैडम।
और आपके साथ आज हमने देखा कि कुछ कम लोग हैं, क्या दिक्कत है लोगों को आने जाने में, क्या प्रॉब्लम है कि वो नहीं आ पाए?
जी मैडम, ये गरीब लोग हैं, मजदूरी करते हैं, अगर यहाँ आएंगे तो इनकी मजदूरी जाएंगी। इनका ये अत्यंत अल्प गरीब लोग हैं मैडम, इनको खाने के लिए बराबर व्यवस्था नहीं है। ये कैसे तो भी यहाँ तक के आए हैं। मैं गुजारिश करता हूँ कि इनको इनके पिताजी के जगह इनके लड़की हो या लड़का हो या इनकी पत्नी हो, इनको दिया जाए, सब्स्टिट्यूट में दिया जाए। सब्स्टिट्यूट यानी कोई परमानेंट जॉब नहीं होता रेलवे में, ये किसी के जगह होता है मैडम। तो सब्स्टिट्यूट में दिया जाए तो इनका परिवार सुखी होगा मैडम।
तो 21 साल से आप ये मांगे कर रहे हैं, तो क्या रेलवे प्रशासन के द्वारा कुछ आपको कुछ मिल रहा है समर्थन उनका कुछ?
नहीं, कुछ भी नहीं मिल रहा मैडम, केवल आश्वासन देते हैं। आश्वासन देने के बाद में हमको बोल देते हैं कि भाई देखेंगे हम लोग, लेकिन ऐसा कोई भी यानी जो सटीक आश्वासन है वो नहीं देते हैं मैडम।
क्या आपके मुख्यमंत्री से कोई बात हुई इस विषय पर या पत्र व्यवहार कुछ हुआ?
नहीं मैडम, हमारी अनुसूचित जाति आयोग, अनुसूचित जनजाति आयोग, इनसे 2018 में मायाताई इनवाते से मीटिंग हुई थी। तब रेल प्रशासन ने DRM DPO ने बोला था कि बाकी लोगों को हम लेंगे करके, लेकिन अभी तक के किसी ने लिया नहीं। और बावनकुले साहब ने भी हमारे को आश्वासन दिया था कि रेल मंत्री से विशेषकर मीटिंग लेकर जितने भी ये सब भाई बहन हैं इनको लिया जाएगा, लेकिन बावनकुले साहब ने भी अभी तक के ऐसा कोई ठोस कदम नहीं उठाया है। जबकि बावनकुले साहब भाजपा प्रदेश अध्यक्ष है, वो चाहो तो कभी भी कर सकते हैं, राव साहब दानवे से मीटिंग लगा सकते हैं, लेकिन पता नहीं बावनकुले साहब हम SC ST candidate है, उनसे क्यों ऐसा व्यवहार कर रहे हैं तो समझ में नहीं आ रहा है मुझे। मैं बावनकुले साहब से फिर से रिक्वेस्ट करता हूँ, विनती करता हूँ कि ये हमारी जो केस है ये राव साहब दानवे साहब के सामने रखकर ये जितने भी SC ST के और कैजुअल लेबर है इनको नियमित किया जाए। ये हमारे साथ में गंगाधर दुर्गे की पत्नी है, इनके पति ये भी कैजुअल लेबर में भर्ती हुए थे और बर्खास्त हुए थे। मैं ये चाहता हूँ कि उनकी पत्नी अभी जीवित है तो रहते हुए इनके बच्चों को भी रेलवे में समावेश किया जाए, यही मेरी कामना है सर मैडम।
कुछ ऐसी मांगे हैं जो आप सामने रखना चाहते हैं, कुछ 2 3 4 मांगे ऐसे आप बता दीजिए।
मैडम हम लोग तो गैंग में भर्ती हुए थे और गैंग ये ग्रुप डी का है, हम लोग कोई ग्रुप सी की नौकरी नहीं मांग रहे, ग्रुप डी की मांग रहे, और उसमें भी ग्रुप डी में कैजुअल लेबर थे तो उसमें सब्स्टिट्यूट आता है, सब्स्टिट्यूट सेंटेंस है, सब्स्टिट्यूट यानी किसी के जगह, परमानेंट जगह नहीं है मैडम, तो सब्स्टिट्यूट में दिया जाए, हम लोग समाधान रहेंगे। और जो भी है मैडम, ये जो बच्चियां है, ये अगर इनका अगर हो जाता है तो इनका भविष्य उज्जवल हो जाएगा मैडम। और विशेष करके हम ये बच्चियां है, बच्चियां पढ़ रही है तो हमें ज्ञान में ही दिए तो हम लोग समाधान है मैडम। लेकिन मैं इसके पहले एक महीना पहले तुम्हारे साहब खासदार साहब ने भी अनुसूचित जाति आयोग दिल्ली को पत्र भेजा है और एक पत्र GM साहब बिलासपुर को भेजा है कि इनके परिवार के एक सदस्य को नौकरी दिया जाए। तो मैं रिक्वेस्ट करता हूँ बावनकुले साहब से, जिस बावनकुले साहब ने हमारे को आश्वासन दिया था कामठी Bjp कार्यालय में कि जितने भी ये कैजुअल लेबर है उन्हें फिर से नियमित किया जाएगा। मैं पुनर् बावनकुले साहब से विनती करता हूँ, हाथ जोड़ता हूँ, ये कामठी के जो लोग हैं इन्हें रेलवे में नियमित किया जाए और ये बच्चों को रोजगार दिया जाए।
हमारे साथ कुछ जो पहले बर्खास्त किए गए हैं रेलवे के कर्मचारी जो थे उनको बर्खास्त किया गया था, उनके जो बच्चे हैं वो भी यहाँ पर आए हुए हैं। जो युवा पीढ़ी है वो क्या कहना चाहते हैं हम उनसे भी जान लेते हैं। आपका नाम बता दीजिए और हमें बताइए कि आप क्या चाहती है रेलवे से। मैं पकड़ती हूँ।
मेरा नाम रेशमा दुर्गा है। मेरे पापा पहले गैंगमैन ग्रुप डी में जॉब करते थे, लेकिन अभी तक उनका परमानेंट नहीं किया गया था, उनको निकाल दिया गया था। लेकिन सरकार ने इसमें कोई कदम नहीं उठाया है। लेकिन वो लोग मजदूरी करके आज तक अपने बच्चों को पढ़ाई लिखाई सब कुछ किए। लेकिन मेरी सरकार से यही दरख्वास्त है कि अब हमारे पापा लोगों की उम्र 50 से 60 वर्ष की हो गई है, लेकिन वो लोग ने अपनी जीवन बिता चुके हैं। लेकिन मेरी सरकार से यही दरख्वास्त है कि उनके बच्चों को रोज़गार दिया जाए ताकि वह अपने परिवार और सरकार को आगे बढ़ा सके।
कुछ और भी है युवा, उनसे भी हम जानते हैं कि उनकी क्या मांग है। आप क्या बताना चाहेंगे? आपका नाम बता।
मैं जयश्री गंगाधर दुर्गे।
क्या चाहती है आप, क्या मांग करना चाहती है सरकार से?
मैं गंगाधर की लड़की हूँ। मैं चाहती हूँ कि मेरे भी पापा की डेथ हो गई है। मेरे पापा भी एक मेंबर थे, मगर उस समय उनकी ड्यूटी निकाल दिया गया था। फिर वो जगह बच्चों को मिलना चाहिए कि वो ड्यूटी के सहारे सब जी सके।
तो आप बावनकुले सर से क्या कहना चाहेंगे और ये जो पत्र व्यवहार हुआ था दानवे जी के साथ में, तो उसको कितना समय हो गया है?
मैडम, ये तो 2 साल के ऊपर हो गया है पत्र व्यवहार करके। बावनकुले साहब केवल पत्र भेजते हैं, लेकिन ऐसा कोई विशेष या मीटिंग, जीएम से मीटिंग नहीं, दानवे साहब से नहीं, अनुसूचित जाति आयोग से नहीं, जनजाति आयोग से नहीं, किसी से भी अगर मीटिंग लिए तो हमारे ये कैजुअल लेबर है बेचारे, इनका भविष्य उज्जवल हो जाएगा।
तो सर अभी जो बावनकुले सर ने जो दानवे जी से बात की थी, तो अभी आप क्या मांग करना चाहते हैं, अभी आप कैसे कदम उठाना चाहते हैं, उन्हें क्या कहना चाहते हैं?
जी, बावनकुले साहब से हमारी एक ही रिक्वेस्ट है। हाँ, बावनकुले साहब ने 2 साल पहले हमें आश्वासन दिया था राव साहब दानवे रेलवे मंत्री, इनसे मीटिंग लेने के लिए, और अनुसूचित जनजाति आयोग, अनुसूचित जनजाति आयोग और जीएम, इनके साथ कैजुअल लेबर की मीटिंग लेकर इन्हें नियमित किया जाए, यही हमारी बावनकुले साहब से रिक्वेस्ट है। और ये आचार संहिता लगने के पहले ये मीटिंग लगा दीजिए ताकि ये कैजुअल लेबर है इनका भविष्य उज्जवल होए और ये जो महिला है, लड़कियां है, इनका भी भविष्य उज्जवल होए, यही हमारी रिक्वेस्ट है।
हमारे Represent India News से बात करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद sir.
Thank you madam. आप हमारे कामठी में आए और हमारे कैजुअल लेबर की बात सुने, इसके लिए हम विशेष धन्यवाद करें।